गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। आज हम करेंगे worksheet नंबर 92 और आज की डेट है 20 अक्टूबर 2020। क्लास यहाँ सभी बच्चे अपना सेक्शन लिखेंगे। आज की हमारी worksheet मैथ्स की worksheet है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ अपने टीचर का नाम। हम लोगों ने जो पहले मैथ्स की worksheet की थी लास्ट वीक में, वहाँ हम लोगों ने largenumbers को पढ़ना देखा था और largenumbers के लिए हम लोगों ने एक्सपेंडेड फॉर्म की थी जो कि गुब्बारों के अंदर थी। हम लोगों ने गुब्बारों के अंदर आंसर्स लिखे थे, नीचे हमें नंबर दिया गया था और ऊपर हमने उस नंबर को खोल कर लिखा था, एक्सपैंड करके लिखा था। सेम हम लोग आज की हमारी worksheet जो है वो एक्सपेंडेड फॉर्म में हमें पहले से दी गई है, हमें उसको एक नंबर की तरह लिखना है। तो अब हम अपनी worksheet स्टार्ट करते हैं। ज़रीन की आज स्कूल से छुट्टी है। उसने अम्मी से कहा कि आज वह उनकी मदद दुकान पर करेगी। ज़रीन की अम्मी की एक परचून की दुकान है। अम्मी बेहद खुश हो गई। उन्होंने कहा, ठीक है, आज तुम मेरा हिसाब किताब एक कॉपी के में साथ के साथ लिख देना। इससे मुझे शाम को देर तक रुककर हिसाब नहीं करना पड़ेगा। ज़रीन ने कहा, बिल्कुल सही, और जो समय बचेगा उसमें वे बाज़ार की सैर कर लेंगे। जब ज़रीन हिसाब करने बैठी तो उसने देखा गल्ले में सभी अलग-अलग तरह के नोट आ रहे थे, जिन्हें उसने कुछ इस तरह गिनना शुरू किया। ये हमें एक स्टोरी फॉर्म में worksheet दी गई है। नीचे हमें तीन नोट की पिक्चर्स दी गई है। ये 2000 का, 2000 का नोट है, ये 500 का नोट है, ये 20 रुपये का नोट है। अब जो नोट उसके पास आए गल्ले के अंदर, उसने उसको देखा 2000 का, 500 का और 20 रुपये का। तो सबसे पहले उसने क्या किया, उसने इसको पढ़ने की कोशिश की। क्या वो पढ़ पाई? टोटल कितने रुपए हो गए, हम लोग यहाँ करके देख लेते हैं। 2000 प्लस 500 प्लस 20, टोटल कितने हो गए? 0 2 5 2, 2520 रुपये हो गए। तो अब ज़रीन ने क्या किया, सबसे पहले यहाँ पर लिखा हिंदी में 2520 रुपये, फिर लिखा इंग्लिश में 2520 रुपीज़ और नीचे लिखा नंबर्स में 2520। ऐसे ही हमें पूरी worksheet अपनी करनी है।
अब हम देखते हैं कि आगे ज़रीन की हम कैसे मदद कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट. अब ज़रीन की मदद करें, आप ज़रीन की मदद करें और जल्दी से नोट देखकर लिख दें कि कितने रुपए हैं ताकि ज़रीन का काम जल्दी से ख़त्म हो जाए और उससे अम्मी के साथ बाज़ार घूमने के लिए ज़्यादा समय मिले। तो अब हम अपने स्टार्ट करते हैं worksheet को जो हमें क्वेश्चन दिया गया है। हमारा क्वेश्चन टोटलिंग करना है, प्लस साथ में हमें उसके आंसर्स लिखने हैं, जैसे कि ज़रीन ने ऊपर लिख करके दिखाया है। सबसे पहले हमें फर्स्ट क्वेश्चन करेंगे। फर्स्ट वाले में हमें क्या दिया गया है, 2000 का नोट है, 500 का नोट है और 50 रुपये का नोट है। हम सबसे पहले इन सभी को टोटल करेंगे। 2000 का नोट, 500 का नोट और 50 का नोट, इन सभी को अगर हम टोटल करें तो कितना आ गया, जोड़ करेंगे तो 0 5 5 2, तो हमारा कितना आंसर आया, टोटल रुपए कितने बन गए, 2550 रुपये। हमने यहाँ इनको नंबर्स में लिख लिया 2550 रुपये और इसके आगे लगा दिया रुपए का साइन। फिर ज़रीन ने हिंदी में भी लिख रखा था और इंग्लिश में भी लिख रखा था, तो हम लोग ऐसे ही लिखेंगे। हमने हिंदी में लिखा 2550 रुपये, two thousand five hundred fifty rupees. क्या आप लोगों को यहाँ तक समझ आ गया सभी को? अब हम करेंगे अपना सेकंड वाला। सेकंड वाले में हमें क्या दिया गया है, ये वाला करेंगे हम। इसमें हमें क्या दिया गया है, 500 का, 500 का एक नोट है, 50 का है और 5 रुपये का नोट है। अब हम करेंगे इसको टोटल 500, 50 और 5। तो अगर हम इन सभी को टोटल करें तो हमारा आया 5, 5 और 5, 555 रुपये, 555 रुपये। तो अगर हम इसको ध्यान से देखें तो हमारा यहाँ पर कितना बना, 555 रुपये। तो हमने क्या किया, यहाँ पर लिख दिया 555 और इसके आगे रुपए का साइन लगा दिया और आगे लिखा हिंदी में 555 रुपये और इंग्लिश में लिखा five hundred fifty five rupees.
Five hundred fifty five rupees. अब हम करते हैं हमारा नेक्स्ट। नेक्स्ट आया हमारा एक दो हज़ार का नोट है, फिर से दो हज़ार का नोट है और फिर पाँच सौ का नोट है। अब हम करते हैं इसको टोटल दो हज़ार का नोट, फिर दो हज़ार का नोट और फिर पाँच सौ का नोट। यहाँ पर हमारा टोटल कितना आया? ज़ीरो ज़ीरो पाँच और चार, चार हज़ार पाँच सौ रुपये। तो हमने यहाँ पर लिखा चार हज़ार पाँच सौ रुपये, आगे रुपये का साइन और हिंदी में लिखा चार हज़ार पाँच सौ रुपये और इंग्लिश में भी लिख दिया four thousand five hundred rupees. क्या यहाँ तक सभी बच्चों को समझ आ गया? नेक्स्ट हम करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है, एक पाँच सौ का नोट है, फिर दो सौ का नोट है और फिर पचास का नोट। हम इसको टोटल कर लेते हैं, पाँच सौ, दो सौ, पचास। इन सभी को टोटल करने पर हमारा कितना आया? पाँच और सात सौ पचास रुपये। तो हमने यहाँ पर लिखा सात सौ पचास रुपये और फिर हमने यहाँ पर लिखा सात सौ पचास हिंदी में और फिर लिखा seven hundred fifty rupees English में। क्या आप सभी को का यहाँ तक हो गया है? नेक्स्ट हम लोग करते हैं, एक हमारे पास है दो हज़ार का नोट, फिर से हमारे पास है दो हज़ार पाँच सौ का नोट और फिर से तुम्हारा दोबारा हमारे पास है पाँच सौ का नोट। तो दो हज़ार प्लस पाँच सौ प्लस पाँच सौ, इन तीनों को टोटल करते हैं तो हमारे पास आया पाँच पाँच दस, एक कैरी, दो और एक तीन, तीन हज़ार रुपये। हमारे पास कितना आ गया? तीन हज़ार रुपये। तो हमने इस क्या किया, सबसे पहले हम क्या करेंगे, नंबर को लिखेंगे। हमने क्या किया, सबसे पहले हमने लिखा तीन हज़ार रुपये और तीन हज़ार रुपये के बाद हमने इसी नंबर को लिखा हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, और यहाँ हमारा ये क्वेश्चन होता है पूरा। आगे हमें दिया गया है पेरेंट्स के लिए एक नोट नीचे।
पेरेंट्स के लिए क्या दिया गया है? बच्चों में नोटों की समझ विकसित करने के लिए घर पर बाज़ार बाज़ार खेल खेलें, गत्ते के नोट बना लें और आप में से कोई एक दुकानदार बन जाए और बच्चा खरीदार। घर पर रखी कुछ चीज़ें बाज़ार की तरह सजा सजाकर उनका दाम लिख लें। खरीदार आपको इस चीज़ का दाम देगा और आप बचे हुए पैसे लौटा देंगे। बारी बारी से आप दुकानदार व खरीदार बन सकते हैं। इससे क्या होगा फ़ायदा कि बच्चों में दो तीन चीज़ें आ जाएंगी। सबसे पहले नोटों की समझ आ जाएगी। दूसरी चीज़, अगर हम कभी बच्चे को मार्केट में भेजते हैं तो उनके लिए एक बेसिक और रफ़ आइडिया बच्चों को मिल जाएगा कि कल को अगर वो मार्केट में जाते हैं तो कोई उन्हें बेवकूफ़ या आ, कम पैसे दे करके ना भेजे। और तीसरी चीज़ ये आ जाएगा कि उन्हें हिसाब किताब करना भी आ जाएगा। तो हमारी यहाँ पर worksheet होती है पूरी।